दोस्तों, ये है Bajaj Pulsar 125 जिसके बारे में आज आपको इस वीडियो में पूरी डिटेल मिलने वाली है। कब तक ये बाइक इंडिया में लॉन्च होगी, कितना प्राइस हो सकता है इसका, साथ ही क्या क्या फीचर इसमें मिलने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले इसकी लुक्स की बात करें तो ओवरऑल लुक आप इसकी देख सकते हैं, ये काफ़ी अट्रैक्टिव और स्पोर्टी लग रही है। बात करें फीचर्स की तो इसमें बिल्कुल न्यू डिज़ाइन की प्रोजेक्टर एलईडी हेडलाइट मिलेगी, न्यू डिज़ाइन की एलईडी टेल लाइट मिलेगी, साथ ही इसमें बिल्कुल न्यू डिज़ाइन का फ्यूल टैंक मिलेगा और इसमें एनालॉग प्लस डिजिटल कॉम्बिनेशन का मीटर कंसोल मिलेगा, जिसमें गियर पोजीशन इंडिकेटर और आरपीएम मीटर भी मिलेगा, जैसे कि Bajaj Pulsar N160 में मिलता है। बाकी यूएसबी चार्जिंग पोर्ट जैसे लेटेस्ट फीचर्स भी इस बाइक में मिलेंगे। दोस्तों, सेफ्टी के लिए side stand cut off sensor के साथ सीबीएस यानी कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम और डिस्क ब्रेक भी इसमें मिलेगा। और अगर बात करें इंजन की तो इसमें 124 सीसी का air cooled BS6 phase two वाला इंजन मिलेगा, जो कि OBD2 सेंसर और E20 अपडेट वाला होगा, जिसका मतलब है कि आप इस बाइक में 20% एथेनॉल वाला फ्लेक्स फ्यूल भी यूज कर पाएंगे। और अब पावर फिगर की बात करें तो इसमें लगभग 11.8 bhp तक की पावर मिलेगी और 11 न्यूटन मीटर तक का टॉर्क इसमें देखने को मिलेगा। साथ ही ये बाइक 5 स्पीड गियरबॉक्स के साथ आएगी। और दोस्तों, इसमें सेल्फ स्टार्ट के साथ किक स्टार्ट का ऑप्शन भी मिलेगा। और अगर इसकी माइलेज की बात करें तो 50 किलोमीटर पर लीटर तक की माइलेज इसमें आसानी से मिल जाएगी। अब चलिए फाइनली बात कर लेते हैं इसके प्राइस की। तो दोस्तों, इसका ऑन रोड प्राइस एक लाख तीस हजार रुपये से स्टार्ट हो सकता है। वहीं अगर इसकी Launch Date की बात करें तो Bajaj कंपनी 2024 में ही अपनी इस न्यू Pulsar 125 को इंडिया में लॉन्च कर सकती है। तो दोस्तों, ये थी सारी डिटेल्स इस बाइक के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि आपको बाइक्स के new updates मिलते रहें। और इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.